backlinks, blogs या website के लिए बहुत ही important होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं इस्क्रीन पर ये clearly mention है कि Google के ranking factor में backlink का एक important role है और अगर किसी को long term sustain करना है Google serve पे तो उसके लिए backlinks building करना बहुत ही important है दुनिया के जितने भी बड़े SEO expert है चाहे Dean Brian हो, चाहे Neil Patel हो या दूसरे हो, सब कोई suggest करता है quality backlinks बनाने के लिए तो इसलिए आज का ये जो वीडियो होने वाला है ये quality backlinks building के बारे में होने वाला है complete guide होगा सायद आपको ऐसा वीडियो कहीं और ना मिला हो तो इसमें हम basic beginners के लिए बात करेंगे ताकि जो नए आ रहे हैं, जो नए blogger बन रहे हैं नए SEO expert बन रहे हैं उनको अच्छा learning मिल सके backlinks building के बारे में तो हम basic से बात करेंगे जैसे जो beginners हैं, जो नए blogging में आ रहे हैं नए SEO में आ रहे हैं, हो सकता है उनको link building का idea नहीं हो तो link building एक process होता है जिसके थुरू हम अपने website को किसी दूसरे website से connect करते हैं जिसको normally term दिया गया है back links का, ठीक है इसका नाम back links का कह सकते हैं और इसके process को link building कहते हैं इसमें कुछ important terms होते हैं, चो कि हमें ध्यान में रखना होता है, जो सबसे पहला term होता है anchor text, यह बहुत सारे मैंने, जब मैं like interview लेता हूँ content writing से related, SEO से related तो मैंने बहुत सारे लोग को notice किया है कि पता ही ही होता है anchor text क्या होता है तो इसको मैं आसान सब्दों में आग को बता दूँ, जो जिस पे हम hyperlink लगाते हैं, जो clickable text होता है उसको anchor text कहते है और यह बहुत ही important होता है link building process में क्योंकि इसी से decide होता है कि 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 keyword को target किया जाना है link के through तो इसलिए anchor text को हमेशा ध्यान में रखना आप, यह बहुत ही important factor है link building का अगले जो terms है, उसमें आपने कई बास सब्द सुनाओगा do follow, no follow का do follow actually by default होता है wordpress setting में या फिर किसी website में इसको setup नहीं करना पड़ता है लेकिन no follow हमें set करना पड़ता है यह ही HTML tag है जो no follow है या do follow दोनों ही HTML tag है जब हम no follow किसी hyperlink के साथ लगा देते हैं तो इसका मतलब हम indicate करते हैं search engines के crawler को कि जब आप crawl करो तो इसके links को ignore कर दो इसको अगर कहा जा आसान सब्दों में तो यह अगर किसी link पे no follow लगा है तो उतना impact नहीं परता है link का उसके ranking factor में यानि उसको juice जो कहता है like SEO में या blogging time में कहते है juice pass होना ओ juice pass नहीं होता है जब कि do follow में जो कि by default होता है do follow में हम search engine को बोलते हैं इस link को भी consider करो इस link को भी crawl करो तो इससे क्या होता है उस link को भी follow करता है crawler और इससे juice pass होता है इससे authority distribute होती है एक website से दूसरे website ता तो यह तीन basic terminology है जो कि link building में बहुत ही important role रखते हैं इनको जानना बहुत ही जरूरी है जब आप backings create करने जाते हैं अब हम बात करते हैं कि links कैसे बना सकते हैं देखे जो link building strategy हो कई सारे तरीके के हैं लेकिन links बनाने के चार major तरीके हैं जो इस्तमाल किये जाते हैं जो पहला तरीका हम link add कर सकते हैं दूसरा तरीका है हम link earn कर सकते हैं तीसरा तरीका है हम link के लिए बोल सकते हैं किसी को कि हमें link चाहिए और चौथा तरीका है हम पेट तरीके से link बना सकते हैं तो अगर मैं इसको one by one करके explain करो तो मुझे लगता है आपको details से समझ में आएगा और आप clear हो जाओगे और साथ में मैं कुछ examples, कुछ practical चीजे भी जो पहला तरीका है जिससे हम link add करते हैं तो बहुत सारे ऐसे platform है जहाँ पे directly जाके हम links add कर सकते हैं मैं आपको दिखाना चाहूँगा जैसे कि यहाँ पे मैं search करता हूँ अपनी site का नाम हम just ऐसे search करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे, आप साथ देख सकते हैं यहाँ पे मैंने खुद से link add किया है मैंने किसी का मुझे approval का wait नहीं करना पड़ा मैं खुद से यहाँ पे बनाया और यहाँ पे मैंने link add कर दिया इस तरह अपनी website तो इस तरीके से link add कर सकते हैं इसके लिए बहुत सारे ऐसे platform है और इन platforms पे जाके खुद से account create करके link add किया जा सकता है तो यह पूरा list है जो जहाँ पे हम link जाके खुद से add कर सकते हैं यहाँ पे हमें क्या करना होता है simple सा जाके यहाँ पे टेंबलर एक popular platform है इसको open करता हूँ और यहाँ पे open करने के बाद यहाँ पे sign up पे just click करेंगे और हम अपने account याँ जीमेल से या फिर कहीं से sign up कर सकते हैं यहाँ पे यह देख सकते हैं यह मेरा account है यहाँ पे देखेंगे यह मैने account बनाया है यह मेरा account है यहां पर देखेंगे कई सारे मैंने links यहां पर शेयर किया है तो यहां पर जाके मैं चाहूं फुद से link आइड कर सकता हूं यहां से भी post भी आइड कर सकता हूं यहां पर जैसे मैंने क्लिक किया और मैं यहां पर my student help line open कर लेता हूं अभी my student help line forum हो गया है student के लिए और यहां पर जाके कोई भी student अपना question कर सकता है तो इसका भी benefit है अब यहां पर कुछ data यहां पर कुछ हाइस tag आड़ कर सकते हैं जैसे BSC मैंने पोस्ट कर देंगे तो इस तरीके से हम यहां पर लिंक कर सकते हैं जैसे कि यहां पर देखेंगे और भी platform है यहां पर मैंने आपको अगर देखेंगे blogging insider चैनल पर जाएंगे तो आपको वीडियो के नीचे आपको मिलेगा हमारा रेडिट का लिंक क्योंकि अभी गूगल ने इसके साथ कुछ लाइक है इनका partnership हुआ है तो इसके content को बहुत authority दिया जा रहा तो यह बहुत ही important है कि इस पर आप सभी लिंक हमने लगाया है website का हमने लगाया है तो इस तरह से कोई भी जाके यहां पर बनाके account link लगा सकता है तो इसको कहा जाता है link add करना ठीक है अब यह आप समझ गया है यह पूरा आपको list मैंने दिया है पूरा list आपको मिल जाएगा उसको checked-out करके website का पूरा list मिलेगा और साथ मैं देखेंगे यह वाला पूरा निष्ट आपको मिल जाएगा तो यहाँ पे जाएंगे आप जब देखेंगे कि आपको सबda को मिल जाएंगे भीडियो समिसन सबुष Cam спर आपको धौनरा कैसे काम करता है आप जो दूसरे तरीकता है वाला लिंग काwidो है तरीक है गहां डिखा देता हूं जैसे यहाँ इमें डेटिंग है 64 है और 20,000 बैकिंग्स बन गए तो यह बैकिंग्स जाले तरह इसमें अर्ण किये हैं मतलब लोगों ने क्या किया है content को यहां से उठाया है आप इन्फोग्राफिक्स आड़ करो जैसे यहां पर आपके सामने एक मैं और एक जांपल ओपन करता हूं जैसे यहां पर बना है अब यहां पर देखेंगे इन्होंने की इमेज बनाया है काफी important इमेज बनाया है अब इस इमेज को कोई भी share करेगा अब यहां पर अगर कोई इस इमेज को इमेज को इमेज को तो उससे क्या होगा यहां पर इनको यह backlink मिल जाएगा इनका एक authority बढ़ जाएगा इस तरह देखेंगे और भी नीचे आएंगे तो इन्होंने बहुत सारे चीज़े यहां पर यह देते हैं अपने लोगों को कि ताकि हो इमेज कर सके ताक आप इस तरह कर सकते हो एसेट बना के ही कर सकते हो लिंक आरण आप ऐसा नहीं कर सकते हो किसी को आप जबजस्ति करा सकते हो तो लिंक आरण का बैस तरीका है आप अपने website पे solid content बनाओ insightful content बनाओ जो लोग share करें और उससे आपको link करने का मौका मिलेगा जो तीसरा तरीका है जिससे हम link building कर सकते हैं वो है asking for link इसमें बहुत सारे strategy आते हैं जैसे कि guest posting आ गया इसमें PR आ गया resource pages आ गया ब्रोकन link building आ गया यह सारे टेक्निक इसी में आते हैं तो for example मैं आपको directly दिखाता हूं यहाँ पर जैसे हमारा website है my student help line अब बहुत सारे ऐसे tools आपके जो like SEO plugin हो काफ कि लिए धर ग्रते हैं तो यहां पर देखएंगे 404 का एक option मिलता है यहां पे हमें पता चलता है कि हमारे 404 है तो यहां पर देखेंगे कि यह हमारा 404 लुख रहा है जिसको हमनेthis कर दिया कि तो इस से fix कर सकते है यह पहला तरीका है दूसरा तरीका यह है for example मैंने कहीं पर links बनाया मैंने कहीं को वेबसाइट पर लिंक बनाया है और वो लिंक हमारे से डिलीट हो गया या फिर हमने क्या कर दिया उस पोस्ट को हम आउटडेटेट था हमने हटा दिया कुछ भी कर दिया वट्टेवर अब क्या होगा वहां पर 4G to 4 है मतलब वो लिंक का जो है जूस पास करते हैं गेस्ट पोस्टिंग का अगर मैं बात करो तो मैंने यहां पर लाइब किया था तो यहां पर ब्लॉग इंसाइडर पर अगर आप जाएंगे आपको लाइब वाले सेक्शन में जाना है यहां पर और यहां पर देखेंगे गेस्ट पोस्टिंग पर मैंने कंप्लीट एक लाइप किया था और यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही लाइब है मैं आपको लाइफ दिखाताओ कुछ एक्जामपल से आप देख सकते हैं मैंने यहां पर डिएक लिए एमेल लिखा हुआ तो इसको हम ने नहीं कि जो चार्ज करते हैं जो लोग अब इसके बाद फिर गए फिर बहुत सारे लोग को हमने request किया यहाँ पे देखेंगे हुमने request किया I am WordPress Developer और इन्होंने reply किया और फिर हमने इनको guest post यहाँ पे लिख कि दिया और फिर इन्होंने उसको update किया अपने साइड पर तो इस तरीके से हमें मिल जाता है यहाँ है और इहां पे इन्होंने भूला कि हमें बहुत सारी लूग को करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि इसले से कुछ कशलों करने हैं जैसे इन्होंने अपना एक पूराद डिया था कि कुस तरगा प्रकूरओं करते हैं तो इस तरह के से आप कर सकते हैं इस से भी किस्ट पोस्टिंग करने निसे अंसे देखने में से मुझ लोगण प्लाइ किया कुछ लोग फ्ट थे कुछ लोगफ फ्यिट थे तो उसमें तरीका है एक टेक्निक है गूगल सर्च का एक स्ट्रिंग है जिसको हम डालते हैं और फाइंड कर लेते हैं तो मैं आपको बताता हूं क्या है तो इस करने के बाद आप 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 आज गूगल में बहुत सारे सपन हो जाते हैं तो इसमें अगर बात करें तो तो सर्च हो जिससे आपकी रैंकिंग में काफी बूस्ट्व मिलेगा फर जैसे कि यहां पर देखेंगे हमारे पास पहला विबसाइट इसको उपन करते हैं तो यहां पर देखते हैं है कि हले टेंजन उभी travel कि नहीं तो यहां पर जबना na बारे में और यहां पर जब रिसोर्स सम्मिट करेंगे तो देन रिवी होगा बहुत ही एक्सपर्टीज वाला चीज़े यहां पर सेर करना है ताकि आपको यह अप्रूवल मिल जाए क्योंकि यह बड़े वेबसाइट होते हैं और यहां पर इन्होंने पूरा गाइडलाइन भी लिख दिया है किस तरह का इनको चाहिए तो यह पहला हो गया यहां पर हमें मिल गया फिर दूसरे को ओपन कर लेते हैं फिर हम तीसरे को भी ओपन कर लेते हैं हम ओपन कई सारे कर लेते हैं फिर देख ल लखना है वही जो यहाँ पर data है उसके according ही रहे ताकि approval मिल सके उसके अंगेंस रहेगा तो approval नहीं मिलेगा तो पहले इनके guidelines को और सारी चीज़ों को पढ़ लें इसके लिए resource बनाए resource में क्या होता है कुछ content होते हैं आपका original email ID वेबसाइट है वो रहता है और सारी चीज़े उसके बाद आप इसे publish कर सकते हैं तो यह भी website मिल गया थार्ड पर आते हैं यहाँ पर भी देखेंगे सेम है यहाँ पर रिसोर्स सब्मिट करने का directly option मिल जाता है तो यहां से भी सब्मिट कर सकते हैं और यहां पर भी सब्मिट कर सकते हैं तो हर जिए लगबग ऐसे मिल जा अगес आता है PR यार के बारे में अगर मैं बात करूं तो प्यार के बार के बारे में अलेडी में वीडि Do बना को अभी अगर दे verbs कर सकते हैं इसfold कुछ मेंने बताया है नहीं पर भी है तो ऐगर कर सकते हैं जबर सकते thirty ऐस अब यह तो हो गए टीन तरीके ऐसे हैं जो कि में अप बना सकते हो हारे हैं कि मैं इतना पैसा लेता हूं लिंक लगाने के लिए तो ऐसे बहुत सारे प्लेटफर्म आपको मिल लाएंगे आप डिरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं आपके नीज के राउंड जो भी साइट है उनसे कि भाई मैं मुझे इस कीवर्ट पर लिंक चाहिए आप बताओ कितना चार्जस होंगे मैं आपको और भी एक जमपल दिखा देता हूं जिसे आपका एडिया मिल जागा है किस तरह से लोग रिक्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से ऑफर मिला था कि लाग कि यह 10 डॉलर देंगे मेरे वेबसाइट पर आपको वीडियो समझ में आया हो अगर फिर भी आपको कोई भी सवाल या सुझा है तो आप प्लीज कोमेंट करें वीडियो को लाइक और सेयर करें और आप इसी तरह हमारे चैनल पर बने रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद